नमो तस्स भगवतो अरहतो।
नमो बुद्धाय। मैं आरपी सिंह आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं हमारे विशेष कार्यक्रम DHAMMA DEEP में। दर्शकों, जैसा कि आपको विदित है कि DHAMMA DEEP एक ऐसा कार्यक्रम है जिसमें तथागत बुद्ध के जीवन पर आधारित हर पहलू पर आप तक इस विषय के जाने माने विशेषज्ञों द्वारा जानकारी दी जाती है। आज इसी क्रम में हम आप तक अमरावती के बारे में पूरी जानकारी देने के लिए उपस्थित हैं और हमारे मध्य उपस्थित हैं भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी। आपने बुद्ध दर्शन में उच्च शिक्षा प्राप्त की है तथा आप देश विदेश में अनेकों सम्मानों से अलंकृत होने के साथ साथ अनेकों मंचों पर बुद्धिज्म पर अपने विचार रख चुके हैं। तो हम स्वागत करते हैं भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी का। बंदामी भंते जी, आपका हमारे इस कार्यक्रम में बहुत बहुत स्वागत है।
नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स। नमो तस्स भगवतो अरहतो सम्मा सम्बुद्धस्स।
भंते जी, आपका बहुत बहुत साधुवाद। आपने हमारे दर्शकों को अपना आशीर्वाद दिया और हम आपसे अब यह प्रार्थना करते हैं कि हमें आज के मूल विषय अमरावती के बारे में उपयोगी जानकारी दें। भंते जी,
बहुत बहुत धन्यवाद आरपी सिंह जी। आज हम लोग चर्चा करेंगे इस DHAMMA DEEP कार्यक्रम में अमरावती के संबंध में। चूँकि DHAMMA DEEP कार्यक्रम ये सभी उपासक उपासिकाओं के लिए एक बहुत बेहद बेहद यह ज्ञानवर्धक है और जैसे कि हम देखते हैं कि तथागत गौतम बुद्ध का यह धम्म काफ़ी व्यापक रहा है और तथागत गौतम बुद्ध ने भी मानव कल्याण के लिए जो सुख और शांति का उपाय बताया, यह काफ़ी महत्वपूर्ण है। और जैसे जैसे हम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखते हैं कि उन्होंने कला, संस्कृति और न जाने कितनी सारी ऐसी बातों पर जोर देते हुए मानव कल्याण की बातें बताई है। तो वह महामंगल सूत्र में कहते हैं, बाहु सच्चंच सप्पंच विनयो च सुशिक्षितो सुभाषिता च या वाचा एतक मंगल मुत्तमं। कि अर्थात मनुष्य ने बहुश्रुत होना, शिल्प कलाएं, अलग-अलग तरह की कलाएं को सीखना, सुभाषित वाणी बोलना और विनय का, जिसे हम डिसिप्लिन कहते हैं, इसका आचरण करना, यह उत्तम मंगल है।
जैसे ही हमने देखा कि ये आ, लोगों को ये समझ में आया और जैसे बौद्ध धर्म धीरे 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 जो है वो विकसित होने लगा या विकसित विकास होने लगा तो आप देख पाएंगे कि यह एक अलग अलग जगहों में अपना एक जो प्रभाव है वो डालते भी नज़र आता है। तो तीन प्रमुख शैलियाँ उस काल में थी, जिसे हम गांधार शैली कहते हैं, मथुरा शैली कहते हैं और अमरावती शैली कहते हैं। ये तीन प्रमुख शैली जो कि तथागत गौतम बुद्ध के धर्म प्रचार के बाद जो कि बहुत बड़े पैमाने पर ये विकसित होती हैं। और इन शैलियों को जब हम देखते हैं तो पाते हैं कि तथागत गौतम बुद्ध के जो विचार है वो शिलालेखों में और बुद्ध विहारों के माध्यम से, ऐसे कई क्षेत्रों के माध्यम से हमें वो देखने के लिए मिलते रहता है। तो वैसे ही एक जो स्थान जो कि बहुत ही मशहूर है और अपने शिल्प कलाओं के बारे में बहुत जो है वह लोगों लो, लोगों तक उसका यश फैला हुआ है, तो वह है अमरावती। यह अमरावती स्थान जो कि आंध्र प्रदेश के गुंटूर जिले के नज़दीक यह स्थान है, जो कि आप देखेंगे तो विजयवाड़ा से लगभग बासठ किलोमीटर दूरी पर यह अमरावती एक स्थान है, जिस स्थान पर सम्राट अशोक ने एक बड़ा स्तूप बनाया जिसका नाम अमरावती स्तूप के रूप में आज वर्तमान में जाना जाता है। इस स्तूप को देखने से पता चलता है कि यह एक प्रकार के जैसे कि सांची का स्तूप है, वो सांची के स्तूप के समान हमें प्रतीत होता है, क्योंकि सम्राट अशोक ने जगह जगह तथागत गौतम बुद्ध के विचारों को अपनाने के बाद उन्होंने कई सारे विहार, स्तूप, चैत्य, शिलालेख और भी इत्यादि चीज़ों का निर्माण किया। तो वही सांची का स्तूप जैसे कि आप देखते हैं, वैसे ही आपको यह अमरावती का भी जो स्तूप है वो आपको देखने के मिलेगा। और देखा जाए तो यह उस समय का एक सबसे बड़ा शिक्षा का केंद्र हुआ करता था, जिसकी हाइट आप देखेंगे तो पाएंगे कि यह 95 फीट ऊंचा हमें देखने के लिए मिलते रहता है। और इस स्तूप में अमरावती की जो शैली रही है उस काल में, तो आप देखेंगे कि यहाँ पर पत्थरों का, चूना का और कुछ जगह ईंटों का विशेष तौर पर यहाँ पर उपयोग करते हुए हमें देखने में आता है। उसी तरह से यह एक ऐसा स्थान जहाँ पर कि वास्तुकला और मूर्तिकला भी बड़ी प्रसिद्ध है। तो हम देखते हैं, जैसे कि मैंने पहले इस बातों को बताया कि तीन प्रमुख शैली थी जो कि गांधार, मथुरा और अमरावती।
तो यह पता चलता है कि जो अमरावती है, अमरावती के इर्द यानी ये भारत का दक्षिण भाग माना जाता है। और ये दक्षिण भागों में अमरावती जब ये शैली विकसित हो रही थी तो वहाँ की वास्तुकला और मूर्तिकला को जब हम देखते हैं तो हमें उस दक्षिण में कहीं ना कहीं समानता हमें देखने के लिए मिलते रहती है। तो उस समय जो खास करके पत्थरों का इस्तेमाल किया जाता था और वो गोलाकार रूप से बनाया जाता था। स्तूप के चार द्वार बने हुए हैं, जहाँ पर ये वर्तमान में तो ये खंडर के रूप में हमें देखने के लिए मिलते रहता है। तो कर्नल मैकेजी ने इसको खोज निकाला और उसके बाद हमें ये अस्तित्व में देखने के लिए मिलते रहता है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये शिक्षा का बड़ा केंद्र होने की वजह से यहाँ पर धम्म का प्रशिक्षण हुआ करता था। यहाँ पर जो बौद्ध भिक्षु है वो रहा करते थे और वो अध्ययन भी किया करते थे। तो दक्षिण में अमरावती एक ऐसा स्थान था जहाँ से धम्म का प्रचार और प्रसार दक्षिण के भागों में अधिकतर होते हुए देखने के लिए मिलते रहते हैं। इसका जब निर्माण किया जा रहा था तो इसको बहुत अधिक समय हमें देखने के लिए मिलता है कि बड़े पैमाने पर जो है वो यहाँ पर बड़े ही सुंदर ढंग से, आकर्षित ढंग से इसे बनाया गया। इसलिए ये आज वर्तमान में भी बहुत ही ये आकर्षण का केंद्र बना हुआ है, इतने पुराने होने के बावजूद भी, क्योंकि उसकी अपनी वास्तुकला और जो कि अलग-अलग जो मुद्राएं हैं उसमें बनी हुई बुद्ध की मूर्तियां, जो कि आप जानते हैं कि उस समय में ये विकसित किया गया था, जैसे ध्यान मुद्रा है, भूमि स्पर्श मुद्राएं हैं और धम्मचक्र प्रवर्तन की मुद्राएं जो कि आपको अलग-अलग जगह देखने के लिए मिलेगी। लेकिन इस जगह में अलग-अलग डिजाइन की हुई मूर्तियां जो है, पत्थरों में कुरेदी गई मूर्तियां हमें देखने के लिए मिलते रहती है और बहुत ही सुंदर हैं। और इसीलिए ऐसे स्थानों को, चूँकि आप जानते हैं कि यह दुनिया भर में जो बौद्ध अनुयायी हैं वो भी देखते हैं और सभी लोग जो है इस सुंदर आकर्षण को देखने के लिए यहाँ पर बड़ी संख्या में लोग आते हैं। क्योंकि इस समय एक पूजा का स्थान हुआ करता था जिसे हम साला कहते हैं, भिक्खु के रहने के कक्ष हुआ करते थे और बुद्ध विहार हुआ करता था जहाँ पे अध्ययन अध्यापन का काम संपन्न किया जाता था। तो एक बड़े भूभाग में बना हुआ यह हमें स्तूप या जिसे केंद्र कहते हैं, धम्म प्रशिक्षण केंद्र के रूप में हम जब जानते हैं तो एक बड़े भूभाग में हमें बनते हुए देखने के लिए मिलते रहता है। तो वह स्थान जो कि प्राचीन काल में ये काफ़ी वृहद रहा है, विशाल रहा है और इसकी जो कुछ भी सुंदरताएं हैं, भंगिमाएँ हैं, मूर्तियों में देखने का जो आकर्षण है, शांति का जो भाव है, वो हमें परिलक्षित होते रहता है। और इसलिए यह स्थान काफ़ी कुछ अपने कार्यों की वजह से, अपने शिल्प कलाओं की वजह से काफ़ी हमें यह लोगों तक अपनी छाप बनाए हुए उस समय से लेकर आज तक भी यह हमें नज़र आता है। क्योंकि स्वाभाविक तौर पर जब हम देखेंगे तो किसी भी वास्तुकला की हो या इमारत की हो या भवन बिल्डिंग की हो, तो आपको देखने के लिए जब ये समय आता है या हम देख देखते हैं तो उसकी अपनी गंभीरता को, उसके अपने सौंदर्य को, उसके अपने स्वभाव को, अपने कृत्य को देखने के लिए हमारा मन जो है वो खुद ही जान पाता है कि कितने अच्छे ढंग से इसका निर्माण किया गया। इसको बड़े सुंदर ढंग से तराशा गया, पत्थरों को यहाँ पर बड़े सुंदर ढंग से लगाया गया है। उसी के साथ साथ देखेंगे तो तथागत गौतम बुद्ध के जीवन चरित्र को भी यहाँ पर अवतरित किया गया है। आप देख सकते हैं कि कुछ जातक कथाओं का भी जगह जगह हमें वर्णन मिलते रहता है। यहाँ पर जो द्वार हुआ करते थे, द्वार पे हाथी हैं, घोड़े हैं और भी अशोक चक्र जैसे चित्रों का वर्णन हमें देखने के लिए मिलते रहता है, अर्थात उन्हें बनाया गया। तो इस तरह की जो सुंदर आकृति है, ये आकृति मनुष्य को आज भी प्रभावित करती है और यह एहसास दिलाते रहती है कि हमारी जो विरासत है, प्राचीन धरोहर है, ये कितनी विकसित रही है अपने कार्यों को लेकर। क्योंकि इतनी हस्तकलाएं जो कि पत्थरों से डिजाइन करना और इतने हज़ार साल पुराने होने के बावजूद भी अपनी जो वास्तविकता है या जो अपना सी, सीलों पे यानी पत्थरों पे जो लिखा गया है या उसको बनाया गया है, वो अपनी उस समय की ताकत को अभी भी दर्शाता है। तो ये कोई साधारण नहीं है। अर्थात तथागत गौतम बुद्ध के सील सदाचार की जो शिक्षा रही है, मानव कल्याण की शिक्षा रही है, उसके माध्यम से यहाँ पर अध्ययन करके जो बौद्ध भिक्खु हुआ करते थे, वो बौद्ध भिक्खु अपने ज्ञान वर्धन करके लोगों के कल्याण के लिए उसको उपयोग किया करते थे। इसलिए जैसे कि हम नालंदा जैसे विश्वविद्यालय का हमेशा नाम लेते रहते हैं, तक्षशिला है, विक्रमशिला है, उसी तरह से अमरावती में भी इस तरह के विश्वविद्यालय उस काल में बड़े पैमाने पर देखने के लिए जो हमें मिलता है कि यहाँ पर जो कि बड़ा ये आचार्य परंपरा जिसे कहते हैं, ये आचार्य परंपरा ने हर एक आदमी को विकसित करने के लिए या उसके ज्ञान को बढ़ाने के लिए या उसको और भी बहुत सारे अलग अलग क्षेत्रों को कैसे हम ग्रहण कर सकते हैं या पारंगत बन सकते हैं, उसके लिए ये प्रयास इन केंद्रों के माध्यम से किया जाता था। और इसलिए इसको बनने में भी काफ़ी वक्त लगा और जब ये बनकर तैयार हो गया तो यहाँ पे शिक्षा संस्कार का काम अलग अलग कला कौशल्य का काम, जिसे हम जानते हैं कि विज्ञान जो है वो बहुत ही महत्वपूर्ण होता है, तो उस समय भी इस तरह की शिक्षाएँ उस काल में विशेष तौर पर दी जाती थी। और इसलिए जब हम देखते हैं कि जो दक्षिण भारत का जो भाग है वहाँ पर अलग अलग जगह में हमें एक नहीं तो अलग अलग जो विहार स्तूप क्षेत्र हमें देखने के लिए मिलते रहते हैं, पर विशेष तौर पर अमरावती जो कि यह प्राचीन काल में बहुत ही प्रसिद्ध केंद्र रहे हैं और इन प्रसिद्ध केंद्रों के माध्यम से उस जगह में प्रचार प्रसार किया जाता था। आप जानते हैं कि बौद्ध भिक्षुओं को रहने के यहाँ पर निवास बना करके उन्हें जो उपासक उपासिका है उन्हें मदद किया करते थे, चाहे वो किसी भी प्रकार की हो। और तत्कालीन जो राजा हुआ करते थे वो राजा भी भिक्षुओं को काफ़ी मदद किया करते थे। ऐसे केंद्रों को पूरी तरह से जनमानस का समर्थन मिला करता था। तो अमरावती जो शैली है, जो अमरावती स्तूप हमें देखने के लिए मिलता रहता है, तो ये शिक्षा के केंद्र में अधिकतर जो श्रद्धावान उपासक उपासिका हुआ करते थे वो वहाँ पर जाकर के उन्हें दान दिया करते थे। हम जानते हैं कि जो बौद्ध भिक्षु है उनको वस्त्र यानी चीवर दिया जाता था, भोजन दिया जाता था, दवाइयाँ दी जाती थी। ये सब कुछ जो भिक्षुगण हैं उनको निस्वार्थ भावना से इन चीज़ों को दिया जाता था, जिसे हम दान कहते हैं। यानी उस काल में दान का भी काफ़ी महत्व देखने के लिए मिलते रहता है, क्योंकि लोग बड़े श्रद्धा से उस काल में ये सब चीज़ों को देते थे और इसीलिए ये बड़े बड़े केंद्र जो है वो विकसित हुआ करते थे। विशेष तौर पर आप देखेंगे तो सम्राट अशोक का बड़ा योगदान इसमें हमें देखने के लिए मिलते रहता है। तो अमरावती जैसे स्तूप को बनाने के लिए या जगह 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 विहारों का निर्माण करने के लिए सम्राट अशोक का जो योगदान है वो काफ़ी महत्वपूर्ण हमें देखने के लिए मिलते रहता है। इसलिए यह सभी स्थान अपने आप में एक बहुत ही गौरवशाली जो है वो हमें देखने के लिए मिलते रहता है। यहाँ की हर प्रकार की कला कौशल्य, हर प्रकार के यहाँ पर जो डिजाइन की हुई चीज़ें हैं वो काफ़ी सुंदर हुआ करती थी। और एक एक चीज़ों को भी जब हम देखते हैं तो हर एक आदमी देखने वाला का मन मोह मोह लेता है।
देखने में लगता है कि ये पत्थर है, लेकिन वह किस तरह से डिजाइन किया गया है तो आपको पता चलेगा कि यहाँ पर इन स्थानों पर खासकर जब अमरावती की जब हम बात करते हैं तो यहाँ पर देखने के लिए मिलते रहता है कि सभी चीज़ों को बड़ी सुंदरता से, बड़ी मेहनत परिश्रम से जो है उसको आकार दिया गया। जहाँ पर किसी भी प्रकार की छोटी छोटी चीज़ें भी वहाँ पर जो गलत रूप से नहीं बल्कि सही ढंग से डिजाइन करते हुए वो हमें देखने के लिए मिलते रहती हैं। जैसे कि द्वार के जब आप देखेंगे तोरण जिसे कहते हैं, तो ये सब कुछ ठीक ढंग से बनाया गया। बुद्ध की मूर्तियों को जब देखते हैं तो वो भी उसके हर एक चीज़ों को आप भाव भंगी भंगिमाओं को देखने से हमें पता चलता है कि ठीक ढंग से ये इसका निर्माण किया गया, उसे बनाया गया और बनाने के बाद में उस काल के तत्कालीन जो लोग थे वो बहुत ही ऐसे केंद्रों को और भी आगे बढ़ाने के लिए मदद करने के साथ साथ उसकी देखरेख करने पर भी जोर दिया करते थे। इसलिए ये स्थान उस काल में विकसित भी हुए और यहाँ पर लोग आते थे और वो सभी प्रकार का अध्ययन करते थे। और अध्ययन करने के बाद विशेष तौर पर जब आप देखेंगे तो पाएंगे कि जो भिक्खुगण है वो ध्यान साधना के माध्यम से अपने ज्ञान को अर्जित करके वह ज्ञान अपने तक सीमित न रखते हुए उन ज्ञानों को लोगों तक पहुंचाने का काम इस केंद्रों के माध्यम से किया करते थे। ये कोई साधारण नहीं था, एक बड़े बड़े जो हमें नाम देखने के लिए मिलते रहते हैं। विशेष तौर पर जब और भी हम आगे बढ़ते हैं तो इसमें हमें पता चलता है कि इन स्थानों पर आगे चल करके बहुत बड़े बड़े जो भिक्खुगण हुए जिनका धर्मशास्त्रों में या धर्म में बड़ी पकड़ थी, जिनका बड़ा गहरा ज्ञान था, खुद भी वो बड़े लर्नर थे, अध्ययन करते थे और वह अनुभव भी करते थे। तो इन सब चीज़ों को आप देख पाएंगे कि किस तरह से उन्होंने एक तो त्रिपिटक का ज्ञान जिसे कहते हैं, जो तथागत गौतम बुद्ध की मूल शिक्षाएं जहाँ पर छिपी हुई है या उसमें रखी गई हैं, उन शिक्षाओं को कैसे इम्प्लीमेंट करना। तो अलग अलग जो आचार्यगण थे वो आचार्यगण इन शिक्षाओं का प्रचार प्रसार करने के लिए खुद भी वह बहुत गहरा अध्ययन करते थे और दूसरों को भी वह गहरा अध्ययन करने के लिए प्रेरित करते थे। तो यह एक पहले के काल से चलती आ रही जो धम्म की परंपरा है या जिसे सीखने की परंपरा कहते हैं, तो वह एक आदर्श जो है वो पहले से ही चलते आ रहा था। और इसीलिए आप देख पाएंगे कि चाहे वह नॉर्थ से लेकर दक्षिण तक, या पूरब से पश्चिम तक, ये चारों दिशाओं में जो धम्म संदेश है वो फैल भी रहा था। और इसलिए हर स्तूप में जब आप देखेंगे, चाहे वो सांची का स्तूप हो, अमरावती का स्तूप हो या भरूच का स्तूप हो या अलग अलग जगह में जो भी आप स्तूप देख पाएंगे, तो उसमें बड़ा महत्वपूर्ण देखने के लिए मिलता है कि चार द्वार हुआ करते थे। तो उसका जो संकेत है कि पूर्व, पश्चिम, उत्तर, दक्षिण, जो चारों दिशाओं से आने वाले लोग हैं वहाँ पर वो जा सकते हैं और वो अपनी प्रक्रिया परिक्रमा कर सकते हैं, उसमें चक्रमण कर सकते हैं, अपनी श्रद्धा का भाव जो है वो व्यक्त कर सकते हैं। तो इस तरह का जो प्रमुख प्रमुख स्थान थे उस काल में, विशेष तौर पर सम्राट अशोक के काल में, और तब से लेकर आज तक भी आप देख पाएंगे कि इसकी अपनी जो कुछ भी वास्तविकता है, जो इस, इस इतने सुंदर ढंग से इसको आकार दिया गया, बनाया गया, निर्माण किया गया, तो यह वास्तविक रूप से देखने में आता है कि बड़ा महत्वपूर्ण है। तथागत तो यह हमेशा इस बातों को प्रेरित करते थे कि हमारा जो कुछ भी धर्म है वो लोगों तक पहुंचना, उसके विचार पहुंचना, और उसके लिए कालांतर के जितने भी बौद्ध राजा हुए उन्होंने इसका ठीक ढंग से प्रयास किया। दूसरा महत्वपूर्ण आप देख पाएंगे कि जैसे जैसे समय बदलते जा रहा था और जो उस समय के तत्कालीन जो भिक्खुगण आचार्य हुआ करते थे वह भी इन विचारों को प्रसारित करने के लिए या लोगों तक पहुंचाने के लिए भी पूरा पूरा प्रयास करते थे। तो इस तरह से ये अमरावती जो शैली रही है या अमरावती का स्तूप रहा है, ये स्थान हमें बड़ा महत्वपूर्ण लगता है इस दृष्टिकोण से कि यह शिक्षा, संस्कार और विज्ञान को जो मानने वाले केंद्र रहे हैं, जहाँ से ये प्रचारित किए जाते थे और पत्थरों पर जो है वो मूर्तियाँ जो है बनाई जाती थी, पत्थरों पे लेख लिखे जाते थे, पत्थरों पर बुद्ध का जीवन चरित्र बनाया जाता था। वहाँ पर अलग अलग तरह की आकृति जो कि धम्म से संबंधित रही हैं, उन चीज़ों को हम देख पाते हैं कि इतने बड़ी मेहनत करके बड़ा अच्छी तरह से उसको आकार देते हुए ये बनाया गया। उस काल में बहुत ही ये मेहनत का कार्य था, लेकिन ये मेहनत या जिसे हम कला कहते हैं, कला कौशल्य कहते हैं, ये कला कौशल्य उस काल के उन लोगों के दिमाग को या उस समय में जो उनके अंदर में स्किल था, कौशल्य था, उसको वह प्रदर्शित करता है। ये कोई साधारण नहीं, यह एक बहुत ही महत्वपूर्ण कौशल्य उस काल में हमें देखने के लिए मिलते रहता है। इसलिए अमरावती जो कि बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार का केंद्र रहा है और जहाँ पर ये बड़ी संख्या में बौद्ध भिक्खु रहा करते थे, बड़ी संख्या में यहाँ पर कक्ष और विहारों का जो आकार था वो हमें विशाल दिखता है, यानी बड़ी संख्या में यहाँ पर ये भूभाग में बना हुआ जो कि विस्तार यानी स्तूप और जिसे हम विहार कहते हैं वो भाग सभी के सभी हमें देखने के लिए मिलते हैं। और इसके लिए जिन जिन भी बौद्ध भिक्षुओं के माध्यम से, जिन जिन भी श्रद्धावान उपासक उपासिकाओं के माध्यम से जब ये तैयार किया जा रहा था, विशेष तौर पर इसको करने के लिए, जो कि अशोक ये लगातार अलग अलग क्षेत्रों में जो विहार स्तूप चैत्य बनाते थे, तो आपको देखने के लिए पता चलेगा कि ये दक्षिण में यह समुद्री किनारे तक और इधर जब आप देखेंगे तो गुजरात तक आपको ये फैला हुआ जो भूभाग था बड़े पैमाने पर, जहाँ पर ये बड़े बड़े केंद्रों का निर्माण किया गया और उन बड़े बड़े केंद्रों में से ये अमरावती भी एक बड़ा केंद्र उस काल में हमें देखने के लिए मिलते रहता है, जो कि शिक्षा के प्रचार प्रसार करने पर जोर दिया करते थे। यहाँ पर बड़े बड़े पुस्तकालय थे, जैसे आप देख पाएंगे कि नालंदा है और नालंदा में बड़े बड़े पुस्तकालय हुआ करते थे, या नालंदा में जो बहुत ही विद्वान जो बौद्ध भिक्षु अध्ययन करते थे, उसी तरह से ये अमरावती में भी बड़े बड़े पुस्तकालय हुआ करते थे और यहाँ पर जो बौद्ध भिक्षु है वो अध्ययन करके ज्ञान इकट्ठा करके वह बहुत ही बुद्धिमान बना करते थे। तो ये अमरावती यह भी एक प्रमुख स्थान जो कि प्राचीन काल में हमें देखने के लिए मिलते रहता है। आज भी वर्तमान में यह स्थान हमें चूँकि ये खंडर के रूप में है, लेकिन उस समय की हमें याद जो है वो ताज़ा कर देता है कि उस समय इस तरह का बना हुआ एक बड़ा भूभाग है और उस भूभाग में ये सभी चीज़ें अलग अलग तरह से बनाई गई है। आप देख सकते हैं कि एक जगह विहार, एक जगह स्तूप, एक जगह भिक्खु के रहने के स्थान और चैत्य, ये सब उस बड़े भूभाग में हमें बड़े पैमाने पर देखने के लिए मिलते रहता है। अधिकतर ये सभी ये जो स्थान हैं, इन स्थानों को एक एक करके विकसित किया गया और विकसित करने के बाद में यहाँ पर जो आचार्यगण और ख़ास करके उनके शिष्यगण, ये दोनों ही रह करके इस काम को आगे बढ़ाया करते थे। आप देख सकते हैं कि ये जो परंपरा है वो हमें ऐसी दिखाई देती कि जो भिक्खु बनकर ही पढ़ना इन केंद्रों में आवश्यकता, और वो बड़ी अच्छी गहराई से अध्ययन करते थे। तो आप देख सकते हैं कि सुबह का उनका उठना अनिवार्य था, ध्यान साधना उनके लिए अनिवार्य थी और ब्रह्मचर्य का पालन करना उनके लिए अनिवार्य था। और इस तरह के ज्ञान को बड़े पैमाने पर जो ग्रहण करना, ये सब लोगों के लिए बहुत ही अनिवार्य था। और इनकी जो सम्यक आजीविकाएँ हैं, जो कि चारिका करके ये जीवन जिया करते थे, तो इस तरह के जो बने हुए केंद्र हैं और वो अपने केंद्रों में रह कर के अध्ययन अध्यापन का काम करना इनकी खास करके ये बड़ी विशेषता हुआ करती थी। और इसलिए इन केंद्रों में रहने वाले जो कुछ भी आचरण करने वाले लोग थे, सामान्य लोग भी इनसे बड़े प्रभावित हुआ करते थे। और इसलिए इन के, केंद्रों की जो कीर्ति है या इनका जो यश है, इनका जो काम है वो लोगों तक पहुंचता था। और इसलिए अपने आप में ये पत्थरों से बने हुए स्तूप हो या विहार हो, अपने आप में ये बहुत ही यशस्वी रहे हैं। क्योंकि जब तक एक सुंदर इमारत हो लेकिन उसके अंदर कुछ काम ना हो तो उसका कोई महत्व नहीं रह जाता। लेकिन अमरावती जो कि ये बहुत प्र, प्रमुख स्थान रहा है, इसमें बने हुए स्तूप जो कि मैंने आप लोगों को इसके आकार के बारे में बताया और इसमें किस तरह के किन किन चीज़ों का विशेष तौर पर उपयोग किया गया है, जो कि इतने हज़ार साल पुराने होने के बाद, तो विशेष तौर पर पत्थरों को चूनों के, चूना के साथ लगा करके इसको जोड़ना और उसे ठीक तरह से आकार देना उस समय के ये कला कौशल्य में हमें बड़े पैमाने पर देखने के लिए मिलते रहता है। इसलिए ये बुद्धिस्ट आर्ट एंड कल्चर की जब हम बात करते हैं तो आपको ये अलग-अलग तरह से सभी जगह देखने के लिए मिलेगा, लेकिन विशेष तौर पर कुछ साम्यता हर जगह हमें नज़र आती है। विशेष तौर पर जैसे कि पत्थरों का उपयोग करना, ईंटों का उपयोग करना, कुछ कुछ जगह में लकड़ी का उपयोग करना, कुछ कुछ जगह में चूनों का उपयोग करना, तो ये कुछ कुछ साम्यता तो हमें दिखाई देती है। और इन बने हुए कक्षों में जैसे आप देख सकते हैं कि रोशनदान हुआ करते थे इन कक्षों में रहने वालों के लिए। जैसे आप गुरु और आचार्य की परंपरा में जब हम देखते हैं तो एक शिष्य और गुरु भी किस तरह से वह उसमें रह करके अपना अध्ययन करते थे। तो ये सभी चीज़ें एक वृहद रूप से हमें दिखाई देती हैं। किस तरह से कुआं जो है वो बनाया जाता था, किस तरह से पानी का स्टोर जो है वो बनाया जाता था, ये सब सब चीज़ें हमें इन स्थानों पे दिखाई देती है। विशेष तौर पर जब आप देखेंगे तो इसमें जो अनाज रखने के जो भंडार है, चूँकि ये बड़े केंद्र हुआ करते थे, इसलिए यहाँ पर जो पढ़ने वाले विद्यार्थी उनके लिए अनाज जो उपासक उपासिका उन्हें देते थे, तो उसके लिए भी ये केंद्र तैयार किए जाते। तो इस तरह का एक बड़ा महत्व है अमरावती का, जो कि सम्राट अशोक के द्वारा बनाया गया, जिसकी मैंने विस्तार से आप लोगों को इस देशना के माध्यम से बताया है। आप सब लोगों ने सुना, सबके प्रति ढेर सारी मंगल कामनाएं। आप सुखी हो, दीर्घायु हो, स्वस्थ रहे। बहुत शुभ मंगलम।
भंते जी, अमरावती के बारे में उपयोगी जानकारी देने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद और मुझे पूरा विश्वास है कि आगे भी आप हमारे दर्शकों को इसी तरह से अपना आशीर्वाद देते रहेंगे। तो साथियों, आज के इस विशेष प्रोग्राम में इतना ही। अब समय हो चुका है आज के इस प्रोग्राम के विश्राम होने का, लेकिन उससे पहले आपको बताते चलें कि आपके मन में भी जो प्रश्न हो, जो जिज्ञासाएं हों, वह आप इस प्रोग्राम के माध्यम से पूछ सकते हैं। और प्रश्न पूछने के लिए हमारा व्हाट्सएप नंबर nine six three nine zero one zero one zero nine पर आप अपना प्रश्न पूछ सकते हैं या हमारी ईमेल आईडी Subharti Buddha at the rate Gmail dot com पर भेज सकते हैं। जैसा कि आपको विदित है कि जो नए दर्शक आए हैं उन्हें यह जानकारी देनी है कि आपके प्रश्न और समय बचाने के लिए एक सामंजस्य से यह कार्य किया जा रहा है, क्योंकि दर्शकों के बहुत से प्रश्न बहुत ही व्यक्तिगत होते थे, इस कारण हम उसे प्रसारित नहीं करते हैं। परंतु आप उनके फ़ोन नंबरों पर हमारे आदरणीय भंते दी द्वारा सीधे संवाद आप कर सकते हैं और यही प्रक्रिया हम ईमेल के द्वारा भी करते हैं। तो उम्मीद है कि आप अपनी जिज्ञासा को दबाएंगे नहीं और हमारे इस विशेष प्रोग्राम का हिस्सा बन अपनी जिज्ञासा को शांत करेंगे। तब तक मैं आरपी सिंह भंते डॉक्टर चंद्रकीर्ति जी के साथ लेता हूं विदा। कल इसी समय आपके समक्ष फिर उपस्थित होंगे। नमो बुद्धाय।
नमो तस्स भगवतो अरहतो।